ऐसा हो सकता है कि हमें हम बच सकते हैं, बाकी हमें नहीं लगता कि हम यहाँ पे बचेंगे या फिर हम यहाँ से कहीं जाना हमारे लिए सेफ है, और हम जहाँ पे हैं ये भी हमारे लिए सेफ नहीं है। तो प्लीज, जय हिंद, जय भारत, प्लीज आप हमारी हेल्प करो प्लीज। जो भी सुन रहा है, जो भी देख।
कि हम लोगों को सुन रहे हैं, हम लोगों को देख रहे हैं, आप प्लीज इंडिया मीडिया की न्यूज खबरों को मत बिलीव कीजिए कि वो लोग हमें यहाँ पे मदद दे रहे हैं। इंडियन गवर्नमेंट हमारी कोई मदद नहीं कर रही है। आप लोग प्रोटेस्ट करना चालू करिए, इंडिया पे प्रेशर डालिए गवर्नमेंट पे, तभी हम बीस से तीस हजार बच्चे जितने भी यहाँ पे स्टक हैं।
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं यूसुफ अली, आप देख रहे हैं SaifNewsLive. आइए देखते हैं आज की खास खबर। यूक्रेन संकट में फंसे भारतीय छात्रों के सोशल मीडिया में सामने आ रहे वीडियो ने भारत सरकार की व्यवस्थाओं की खोल दी पोल। दोस्तों, इस वक्त पूरी दुनिया की नजर यूक्रेन में चल रही रूस और यूक्रेन की जंग पर गड़ी हुई है। रूस की आर्मी यूक्रेन के शहरों में घुसकर शहरों पर अपना कब्जा जमा रही है। इसी बीच इन दोनों देशों की चल रही तनातनी के चलते तमाम दुनिया के अलग अलग देशों से यूक्रेन में रह रहे लोगों को काफी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। इसी क्रम में यूक्रेन में मेडिकल की पढ़ाई करने वाले करीब बीस हजार भारतीय छात्र छात्राएं भी सरकार से मदद की आस लगाए बैठे हैं और जल्द ही सरकार द्वारा सुरक्षित अपने देश लाए जाने का इंतजार भी कर रहे हैं। भारत की modi सरकार अपनी ओर से कई दावे कर रही है, वहीं सरकार की हिमायत करने वाले andbhakt सोशल मीडिया पर modi सरकार की शान में कसीदे पढ़ते हुए modi सरकार को सुपर पावर बता रहे हैं। लेकिन यूक्रेन जहां यह सभी घटनाक्रम फिलहाल जारी है, वहां फंसे हुए भारतीय छात्रों के जो वीडियो सोशल मीडिया ट्विटर पर सामने आ रहे हैं, वह सभी वीडियो भारत सरकार के दावों के बिल्कुल विपरीत है, जो कि अपने आप में सरकार की तैयारियों की पोल खोल रहे हैं। ऐसा नहीं है कि सरकार ने अब तक कुछ भी नहीं किया, सरकार की कोशिशें लगातार जारी है एवं कुछ हजार लोगों को यूक्रेन से सुरक्षित देश वापस लाया भी जा चुका है। लेकिन अब तक भारत से मदद की आस लगाए बैठा यूक्रेन भारत की फेल हो चुकी कूटनीति के चलते भारत से चिढ़ गया है और जिसका खामियाजा वहां फंसे भारतीय छात्र छात्राओं को उठाना पड़ रहा है। यूक्रेन से बाहर निकलने के लिए चार देश, जिसमें रोमानिया, पोलैंड, हंगरी और स्लोवाकिया की बॉर्डर से बाहर निकलने का इन छात्र छात्राओं को कहा जा रहा है। लेकिन चिढ़े हुए यूक्रेन के सैनिक अब भारतीय छात्र छात्राओं को इन बॉर्डर से बाहर भी निकलने नहीं दे रहे हैं। कुछ जगह पर तो छात्राओं के साथ बदसलूकी एवं गलत हरकतें किए जाने की खबर भी चल रही है। ऐसे में वहां अभी सड़क पर खुले आसमान के नीचे माइनस तापमान में फंसे भारतीय बेहद तकलीफ उठा रहे हैं। यूक्रेन में फंसे भारतीय नागरिकों के ऐसे कई वीडियो ट्विटर पर लगातार सामने आ रहे हैं, जिसमें से कुछ वीडियो यहां स्क्रीन पे आप देख सकते हैं। इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा ताकि आप पूरी जानकारी से वाकिफ हो सके और यह तय कर सके कि modi सरकार मुश्किल में फंसे हमारे भाइयों बहनों के लिए क्या कर रही है। Bureau report, Saif news live.
हम लोग यहाँ से तीन दिन से आए हुए हैं। तीन दिन से इंडियन एम्बेसी ने बोला हम आपको निकालेंगे निकालेंगे। हर पांच मिनट में यहाँ पर एक बॉम्ब ब्लास्ट हो रहा है। कल पूरी रात की में बॉम्ब ब्लास्ट हुए, अभी भी बॉम्ब ब्लास्ट हो रहे हैं। अब इंडियन एम्बेसी को बोल रहे हैं कोई बात तक करने को आने के लिए तैयार नहीं है। ये लोग जो भी आ रहे हैं बोल रहे हैं अपनी रिस्क पे निकल जाओ। बाहर ऐसी सिचुएशन बिल्कुल भी नहीं है कि पांच मिनट पे आप लोग खड़े रहो। खाना दे रहे हैं ये लोग दस लोगों के बीच में एक प्लेट, वो हम लोग मैनेज कर रहे हैं, खाना पीना हर चीज मैनेज कर, बट एटलीस्ट इवैक्यूएशन का कुछ तो बात करें। सबसे अनसेफ सिटी है कीव, जिसमें अभी इंडियन एम्बेसी के पास पांच सौ बच्चे हैं और इंडियन एम्बेसी बोल रही रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं ले रही है, बोल रहे निकल जाओ। चालीस बच्चों को निकाला इन लोग ने इंडिया की एक फ्लाइट से और न्यूज में दिखा रहे कि ये लोग सबको निकाल दिया। क्या कर रहे हैं ये लोग बैठ के? एटलीस्ट आप बात करिए, कुछ तो रिस्पॉन्सिबिलिटी लीजिए, निकलवाइए एटलीस्ट।
नमस्कार, विदेश मंत्रालय।
विदेश मंत्रालय।
जी सर।
जी, मैं गुजरात से बात कर रहा हूँ, राजू भाई करपड़ा।
सर आपका नाम क्या है? जी
जी मेरा हाँ जी, मेरा भतीजा अभी यूक्रेन पोलैंड बॉर्डर पर फंसा है।
बताइए। हम्म।
वहाँ पोलैंड में उसे एंट्री नहीं मिल रही है।
जी सर, पोलैंड में एंट्री मिलने की थोड़ी दिक्कत हो रही है।
और जी
टेम्पररी बॉर्डर बंद हो गया है, कब खुलेगा पता नहीं। बच्चे से कहिए प्लीज कोई सेफ जगह ढूंढ के वहां रहे थोड़े टाइम तक।
मैडम वहाँ से एम्बे मैडम वहाँ एम्बेसी ने ही बोला था उन्हें कि आप पोलैंड बॉर्डर पे चले जाइए।
मैम जिस टाइम एम्बेसी ने बोला था उस टाइम पे बॉर्डर खुला हुआ था, अभी अ, बंद हो गया है।
अभी तो बारह सौ तेरह सौ हमारे स्टूडेंट वहाँ रुके हैं, खाने पीने की कोई व्यवस्था वहाँ नहीं की गई है। और पोलैंड वाले सभी और कंट्री वाले को यहाँ एंट्री मिल रही है पोलैंड में, ओनली ओनली इंडियन को ही नहीं मिल रही है।
जी मैम, जी सर, इंडियन को नहीं मिल रही है सर, कुछ डिप्लोमेटिक इशू है जिसकी वजह से बंद हो गया है सर। मैं इससे ज्यादा आपको नहीं बता पाऊंगी।
हम्म कितना टाइम लगेगा मैडम?
कुछ आइडिया नहीं है सर, बिल्कुल आइडिया नहीं है।
मैडम तो मैं मैडम मैडम तो ये हेल्पलाइन नंबर का मतलब क्या है, आप मेरे को बताएंगे?
पोलैंड सर, हेल्पलाइन नंबर का मतलब ये, सर एक बात सुनिए, सर एक बात सुनिए, पोलैंड की सरकार ने ये डिसीजन लिया है कि हम भारतीयों को अंदर नहीं आने देंगे।
हमारा फैमिली का मेंबर वहाँ हमारा फैमिली मेंबर वहाँ फंस गया है।
दूसरी बात सर, भारत सरकार ने जनवरी के एंड में एडवाइजरी निकाली थी कि लोग आ जाएं वापस, स्टूडेंट स्पेशली.
ये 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 बात क्या हुई मैडम? पहले तो जो भी बोला था, अभी तो ये हेल्पलाइन नंबर इसीलिए चालू किया है कि जो भी जो भी स्टूडेंट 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 रुके फंसे है स्टूडेंट, इसीलिए हेल्पलाइन नंबर स्टार्ट किया है ना।
Sir sir helpline number हम आपको हेल्प कर रहे हैं, मैं आपको बता रही हूँ।
जनवरी में हमने बता दिया था, ये कहने के लिए हेल्पलाइन नंबर स्टार्ट किया है आपने।
नहीं नहीं सर, जनवरी में बता दिया था। जो आप कह रहे हैं आपके घर का बच्चा फंसा हुआ है, मैं उसी पे आपको बता रही हूँ।
जी
जनवरी में ही बता दिया था कि ये प्रॉब्लम होगी, निकाल।
मतलब आप साफ साफ बोल दीजिए ना कि इंडियन एम्बेसी और इंडियन गवर्नमेंट को हेल्प करने के लिए तैयार नहीं है, साफ साफ क्यों नहीं बताते हो?
सर अभी अभी हमारे हाथ में कुछ नहीं है, बॉर्डर्स बंद हैं, भारतीयों को नहीं जाने दे रहे हैं, हमारे ऑफिसर बात कर रहे हैं।
मतलब इंडियन गवर्नमेंट के हाथ में कुछ नहीं है,
इंडियन गवर्नमेंट के हाथ में कुछ नहीं है, सारी बाहर की गवर्नमेंट के हाथ में है कि वो क्यों नहीं जाने दे रहे हैं। हम अपनी तरफ से।
तो उसका मतलब ये हेल्पलाइन नंबर का मतलब तो और कुछ नहीं है।
ये हम दस घंटे से अभी इंतजार कर रहे हैं इस बॉर्डर पे, लेकिन हमें कोई नहीं निकाला है। कोई कोई ऑफिशियल, कोई भी ऑफिशियल हमसे कांटेक्ट नहीं किया। कितना संभालेंगे अपने जूनियर्स को, संभालते संभालते अब कितना संभाले।
दोपहर के दो बजे कल से निकले हैं, अभी तक तो कोई कांटेक्ट नहीं हुआ। इससे अच्छा तो साला मर जाते हैं हम लोग, वहीं कोई आके मिसाइल मार देता हमें। कोई माँ बाप ही नहीं है यहाँ पे, कोई पूछने वाला ही नहीं है, सिर्फ बातें।
नॉर्मल लाइंस, ये लाइंस लगी हुई हैं इधर, दो दो घंटे बाद, मतलब एक साथ साथ कदम चल रहे हैं दो दो घंटे बाद, फिर भी ऐसे हालात हो रखे हैं। और यहाँ हाँ यहाँ पे पीटा जा रहा है मतलब बेफालतू में। और ऐसे बोला जा रहा है, यूक्रेनियंस ऐसे बोल रहे हैं अंदर भी, इंडियन तुम्हारी इंडियन एम्बेसी से कोई सपोर्ट नहीं है। लेकिन अभी देखो एम्बेसी वाले बोल तो रहे हैं कि half an hour an hour में आएंगे, कुछ सपोर्ट करेंगे। तो देखो हमको तो यहाँ पे दो दिन हो गए हैं, ना तो सोए हैं, ना खाए हैं, ना पिए हैं। सभी इंडियंस की यही हालात है, not only me, और बहुत बुरा हाल है।
Completely ignoring us. सारी कंट्रीज की सारी गवर्नमेंट्स ने उन लोगों को निकाल लिया है, but Indian government is doing nothing for us. They are saying they are evacuating the Indian citizens from border. The border is eight hundred kilometers from our current location. How are we as a student supposed to reach those borders? आप जितने भी पेरेंट्स हैं, जितने भी लोग हैं इंडिया के, हम लोगों को सुन रहे हैं, हम लोगों को देख रहे हैं, आप प्लीज इंडिया मीडिया की न्यूज खबरों को मत बिलीव कीजिए कि वो लोग हमें यहाँ पे मदद दे रहे हैं। इंडियन गवर्नमेंट हमारी कोई मदद नहीं कर रही है। आप लोग प्रोटेस्ट करना चालू करिए, इंडिया पे प्रेशर डालिए गवर्नमेंट पे, तभी हम बीस से तीस हजार बच्चे जितने भी यहाँ पे स्टक हैं, Indian medicine students, sorry foreign medicine students, वो निकल पाएंगे। Thank you. जय हिंद, जय भारत।
अपना नाम?
नेम से।
हेलो, मेरा नाम गरिमा मिश्रा है, मैं यूपी लखनऊ से हूँ। हम कीव में स्टक हो चुके हैं, पूरी चारों तरफ से घिर चुके हैं, ठीक है। यहाँ पे हमें कोई हेल्प नहीं दे रहा है और मुझे नहीं लगता कि यहाँ पे किसी को कोई हेल्प, जो भी हमें हेल्प होनी है वो मिलने वाली नहीं है। हमने ये कुछ वीडियोस देखी हैं, जब अभी जस्ट अभी थोड़ी देर पहले हम एमबीसी को कॉल्स कर रहे हैं, एमबीसी हमें कॉल, हमारी कॉल्स नहीं उठा रही है। सेकंड थिंग, हम लोगों को बात करने की कोशिश कर रहे हैं, हमारा कुछ नहीं हो पा रहा, हम सिर्फ यहाँ पे फंस चुके हैं। जिस जहाँ पे हम रह रहे हैं वहां पे बहुत सारे लोग आते हैं जो कल रात को हंगामा करते हैं, वो गेट तोड़ते हैं, then उसके बाद अंदर आने की कोशिश करते हैं। क्या होता है हमें कुछ भी नहीं पता, यहाँ पे किसी को कुछ भी नहीं पता जो हमारे साथ सिचुएशन। लेकिन जब अभी कुछ टाइम के बाद हमने सोचा कि हम यहाँ से निकलते हैं और हम यहाँ से किसी तरह निकलते हैं बाई ट्रेन, क्योंकि हम बाई ट्रेन निकले या फिर हम बसेस निकले, कार से निकले। कार से अभी जस्ट मेरे एक दोस्त ने बताया है मुझे कि जो बच्चे यहाँ से निकले हैं कीव से बाई कैब और बाई बस, उनको रशियन पीपल्स ने, रशियन आर्मी ने पहले स्टक किया, उन पे फायरिंग करी और उनकी लड़कियों को लेके, उन इंडियंस लड़कियों को लेके गए, पता नहीं कहाँ लेके गए, ये किसी को कुछ नहीं पता, सिर्फ लड़कियों को, और लड़कों का कुछ पता नहीं है। सेकंड थिंग, ये रोमानिया बॉर्डर में अभी हमारा हमें वीडियोस मिल रही हैं, उन वीडियोस में दिखाया जा रहा है कि रोमानियंस आर्मी वहां पे उन्हें मार रही है और उनके साथ बहुत ज्यादा बदतमीजी कर रही है। तो प्लीज अब कहाँ गए? हम तो मूवीज में देखते थे ना, yogi जी, modi जी जो भी हैं, प्लीज हम वीडियोस देखते थे ना, हमें बचाया जाता था। ऐसे हम हमारे अंदर ये रहता था कि हमें बचा लिया जाएगा, बट अभी हमें नहीं लगता कि हमें कुछ बचाया जाएगा। शायद पता नहीं हमारे साथ क्या हो। प्लीज गवर्नमेंट, आप जो भी हो, जहाँ भी हो, प्लीज हमें आगे बचाओ, या फिर आप प्लीज यहाँ पे बाय एयर कुछ भी भेजो, इंडियन आर्मी को यहाँ पे प्लीज भेजो, तभी शायद हमारे साथ कुछ ऐसा हो सकता है कि हमें हम बच सकते हैं। बाकी हमें नहीं लगता कि हम यहाँ पे बचेंगे या फिर हम यहाँ से कहीं जाना हमारे लिए सेफ है, और हम जहाँ पे हैं ये भी हमारे लिए सेफ नहीं है। तो प्लीज, जय हिंद, जय भारत, प्लीज आप हमारी हेल्प करो प्लीज। जो भी सुन रहा है, जो भी देख।
हेलो, uh, हम लोग सब रोमेनियन बॉर्डर पे खड़े हैं, रोमेनियन यूक्रेनियन बॉर्डर पे। हम अभी Ukrainian side of the border है एंड यहाँ पे कुछ नहीं है। सारे बच्चे आप प्लीज देखिए यहाँ पे क्या सिचुएशन है। Around to around five hundred to six hundred बच्चे हैं और अभी तक पर डे ये लोग एक सौ पचास से ज्यादा किसी को इवैक्यूएट भी नहीं कर रहे हैं। ये लोग इतनी खराब सिचुएशन है, ये लोग यूक्रेनियंस को बहुत प्रेफर कर रहे हैं, यूक्रेनियंस को ही प्रेफरेंस दे रहे हैं, इंडियंस को एक या दो निकाल रहे हैं एट अ टाइम और उसके दस मिनट बाद के इंटरवल पे निकाल रहे हैं। एंड यहाँ पे यूक्रेनियंस को इतना हाई निकाल रहे हैं, मतलब इतना ज्यादा यूक्रेनियंस को एक साथ निकाल रहे हैं। दूसरा हम हमें दूस, दूसरा हम हम लोग रात कुछ बच्चे तो शाम चार बजे से आ रखे हैं, कल शाम चार बजे से, और कुछ बच्चे रात बारह ग्यारह बारह बजे के हैं और अभी तक पूरी रात माइनस फाइव डिग्री सेल्सियस में उन्होंने काटी। यहाँ पे कोई कैंप्स नहीं है, यहाँ पे कुछ एरिया आप देख सकते हैं कि कुछ कैंप नहीं है, कोई एरिया नहीं है। यहाँ पे बच्चे फेंट हो रहे हैं, बच्चे गिर रहे हैं because उन्होंने कुछ खाया नहीं है, कुछ पिया नहीं है and they are being drained of energy and everything. And आप देख सकते हैं एम्बुलेंस तक की बुलानी पड़ रही है। और इंडियन एम्बेसी या किसी ने भी कोई एक डिप्लोमेट या कोई एक ऑफिशियल नहीं है जो यहाँ पे हम बच्चों को वहां से निकाले या एटलीस्ट हमें इवैक्यूएट करने में इजी हो, क्योंकि इतने सारे बच्चे इजीली इवैक्यूएशन नहीं हो सकता है। There should be some legal authority who should be responsible for this. और आप ये देखो कि हम माइनस माइनस फाइव में बाहर पूरी रात काटे हैं और ये भी नहीं है कि इवैक्यूएशन इजी है। आप देखो इधर इधर अब ये देखिए हम बच्चे यहाँ पे धक्का मुक्की हो रही है क्योंकि बच्चों को बॉर्डर क्रॉस करना है और धक्का मुक्की के होने के बाद ये लोग फायर भी कर रहे हैं, ओपन फायर कर रहे हैं। आ, आप सोच सकते हैं ऑलरेडी बच्चे वॉर के सिचुएशन से पैनिक्ड हैं, ये ओपन फायर करके उनको डरा रहे हैं, लात मार रहे हैं जस्ट because उनको यूक्रेनियंस को निकालना है और इंडियंस को प्रेफरेंस नहीं मिल रहा है। और even they even sprayed pepper spray on people's eyes. The situation is very critical. No official is taking any action. There is no diplomat or no legal authority. Please.
For you it will be, and you can ask your embassy. And
कल ही हमारे आधे से ज्यादा बच्चे और मेरे बहुत सारे ग्रुपमेट्स एंड मेरे बहुत सारे दोस्त कीव से घर जा रहे थे और वहां पे बीच में बॉम्ब ब्लास्ट हुआ है। उन लोगों को बीच में रोक दिया गया है, उन लोगों को बीच से ही भेजा गया है। उसके लिए अगर वो लोग इंडियन एम्बेसी को कॉल वगैरह ट्राई करें कि सर हम यहाँ पे स्टक हो गए हैं, हम लोग को आके आगे बताएं कि हम लोग कैसे क्या हम टर्नोपिल तक जाएं या फिर हमें आगे कहाँ जाना चाहिए, उन लोगों का इसके लिए कोई भी रेस्पॉन्स नहीं है। वो लोग कुछ भी आंसर नहीं कर रहे हैं। यूनिवर्सिटी कह रही है कि तुम लोगों को पैनिक होने की जरूरत नहीं, तुम लोग बस क्लास आओ। उन लोग को हमारी लाइफ की कोई भी वैल्यू नहीं है। इवन इंडियन गवर्नमेंट को हमारी लाइफ की कोई भी वैल्यू नहीं है। इस सिचुएशन में भी उन लोगों ने air ticket sixty seventy thousand की हुई है। कोई भी मिडिल क्लास फैमिली होगी, एक एक तरीके से चलो ठीक है, जो भी हाई क्लास फैमिली है वो एक बार के लिए पे भी कर दे। कोई भी मिडिल क्लास फैमिली होगी कैसे सिक्सटी थाउजेंड की इतना टिकट करा के वो चले जाए। इस सिचुएशन में जबकि उन्हें हमें इवैक्यूएट करवाना चाहिए, उन लोगों की रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि twenty thousand students, more than twenty thousand students Ukraine में पढ़ रहे हैं, हमारे देश के फ्यूचर के लिए तो ही हम यहाँ पे पढ़ रहे हैं ना, चलो हम हमारे लिए भी पढ़ रहे हैं, बट फिर भी इंडियन गवर्नमेंट को थोड़ा इतना तो सोचना चाहिए ना कि अभी इवैक्यूएशन का चलो आप अगर फ्री नहीं करवा सकते तो प्राइस तो आप थोड़ी कन्वीनियंट कर दो ना, ताकि सबके लिए इजी।
सेवा से संबंधित विज्ञापन हेतु mobile number seven three eight five nine five two seven eight six अथवा seven seven three eight two six seven seven eight six पर संपर्क करें।